और इस बार तो यहाँ पर इन्हों ने डिस्प्लेय पर 144 हर्स रखा ही रखा है लेकिन परफॉर्मेंस के लिए Snapdragon 8 Gen 3 दे रहे हैं मतलब अधर के अंदर Snapdragon 8 Gen 3 के तगड़ा पावर इस टैबलेट के अंदर तो देखो टेकी पार्च आप लोग ने बहुत भर-भर के मतलब लाइक Android टैबलेट आइपैड इनके डीटेल में वीडियो देखी देखें अभी रीसेंट टाइम पर यहाँ पर मैं चेक कर रहा था यह एक नया टैबलेट आया हुआ हुआ है इसका फॉर्स जेंडरेशन जो चाना उसको मैं टेस्ट कर चुका हुआ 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 है जो लास्ट टाइम ने थी और लास्ट टाइम मैंने सिर्फ टैबलेट कवर किया था इस बार मैं उसका पूरा एस सरी का बंडल बाय करूंगा और वो भी सब 40,000 के अंदर और देखो मुझे तो यहाँ पर काफी इंट वो भी बाई किया साथ में इसकी oneplus stylo 2 pencil भी है वो भी मैंने पर्चेस करी है और यह चीज मैंने इसलिए भी मंगाई है यहाँ पर देखने के लिए कि इसका 144hz का तगड़ा डिस्पले है और यह क्या 90FS की bgmi की गेमिंग को एकदम तगड़ी तरीके से परफॉर्म कर पाए मतलब जो additional चीज़ software को लेकर जो बात हो गई stylus को लेकर जो बात हो गई और last time जो oneplus से कुछ चीज़े miss out हो गए थी वो इस बार software में मुझे बहुत जादा उपर देखने मिली है सबसे पहले इसके दो variant आते है तो start वाला variant 40,000 रुपीज का है और जो second वाला variant है अपर वाला accessories को use करने के बाद में इनकी जो pricing है वो justify लगी है किसी किसी जगा तो ऐसा है कि iPad जो चीज़े नहीं दे पा रहा है यह उससे plus में दे रहा है और ऐसा हो रहा है पहली बार कि मैं कह सकता हूँ यह मैं किसी iPad को switch कर सकता हूँ मेरे oneplus pad पर तो color variant को लेकर देखो गे ना तो यह ए एक दम पतली देखने मिलती है वेट के around भी अगर सिफ tablet tablet को देखते हो तब तक ठीक है बाकि इस पर keyboard और बाकि सारी चीज़े attach कर दोगे तो of course heavy देखने मिलेगा बाट पूरा एक complete system आपको मिलता है बाकि इस पर जो type C port है वो भी काफी अच्छा है type C 3.2 second generation देखने मिलता ह उसकी वज़े से हम लोग display output ले सकते हैं और even जो faster data transfer है वो भी ले सकते हैं बाकि एक चीज़ मैंने notice करिए कि इसके अंदर 3.5mm jack का port नहीं आता है बाकि tablet के जिसाब से दो microphone है जो कि आपकी meeting on conference वगेरा को लेकर अच्छे से work कर जाएंगे पहली बात इसकी जो stylus pencil है इस पर एक must coating करी है एक तोड़ी सी leather finish type की ऐसी लगती है बहुत ज़्यादा अच्छी हातों में grip भी बनाता है double tap to feature वगेरा सब कुछ आते है इसकी एक चीज है कि जो आप इस तरीके से magnet कर सकते हो और इसकी magnetic power मैं कहूंगा मुझे अच्छी लगी है साफी pressure लेने के बाद खुलता है और रही बात इसका जो एक keyboard आता है यह इतना interesting है मतलब अगर मैं इसे इस तरीके से detach करके यहाँ पे रख दू और मैं इसे खड़े हो के तो भी मैं इसे use कर सकता हूँ इतना smart keyboard उन्होंने बना रखा है और दूसरा connection इसका इस तरीके से Pogo Pins के through connect हो जाता है अभी जैसे कि यहाँ पर जिनको idea होगा इस चीश को लेकर कि अगर कोई दूसरे brand का कोई इस तरीके का keyboard यूज करता है तो detach होने के बाद में वो work करना बंद कर देते बाद यहाँ पर यह Bluetooth की through connect हो जाता है जो बहुत smart move रखा है OnePlus ने और वो use करने में बहुत जादा अच्छा है मतलब अगर ऐसा है कि tab कहीं किसी दूसरे कोने में आप multimedia gesture अराम से use कर सकते हो बागी इसके keyboard पर top line पर देखोगे तो पूरे multimedia features दे रखे brightness कम जाधा करना हो गया screenshot लेना हो गया media pause and play mute delete वगयरा सब कुछ है पर नीची की तरफ ध्यान दोगे तो यहाँ पर direct search bar भी है बागी जो इस पर AI का button दिया है उसको दबाओगे तो आपका Google Assistant चालू हो जाता है बागी इसका जो trackpad है ना वो इतना जाधा smooth भी है और अच्छी कासी size में भी आता है एक tablet के हिसाफ़ बागी अगर जब आप इससे use करते हो तो एक चीज बहुत जाधा interesting है जब आप इसको scroll करोगे तो यहाँ पर जब use करोगे तो एक तो जो pointer है 144Hz की वज़े से यहाँ पर जो कह रहा था ना वो पूरा refinement डिक कराता है अब यहाँ पर आपको multi gesture supports भी है for example अगर आप कोई application खोल लेते हो और इसमें double finger से अब scroll वगएरा कर सकते हो three finger से यहाँ पर application close करना हो गया screenshot लेनी है तो ऐसे three down करोगे तो screenshots आ जाएंगे और single pressure मतलब कर नॉर्मल प्रेस करनी की नॉर्मल टच भी करोगे ना तो haptics बहुत जादा अच्छी तरीके से ले लेता है और side में एक NFC का tag देखोगे तो आपके पास अगर oneplus का phone होगा ना तो उसमें data sharing वगएरा करना चाहते हो ना तो oneplus का phone आप direct tap करो और वहीं से आपका पूरा data transfer रेना वगएरा जो भी हो सक होता है तो ऐसा feel नहीं होता कि आप single monitor कर रहा है उसा लगता है कि 5-6 monitor करते हो क्योंकि जो snap होता है इतनी जल्दी जिसकी वाइस से जो experience है वो और ज्यादा fluent हो जाता है बागी अगर नीचे देखो कि तो यहां पर Google AI में आप try Gemini भी कर सकते हो बागी अगर आप Google Assistant को change करना च processor है TSMC आता है उपर सिर्फ जब मैंने इसका सबसे पहला मतलब check करना था ना होता है कि like power इतनी जादा अची है तो N2D benchmark पर सबसे पहला जब score निकाला तो कुछ यहां पर हमको almost 16 lakh के आसपास के score दिखने मिल गए 15,85,000 कह रहा हूं पर मैंने कहा किया बैटरी के अंदर जाक के वह mode on करने के बाद में performance मिलेगी इस performance को use करने के लिए मैंने क्या किया सबसे पहले तो आपका जो भी UI software experience उसको तो कोई issue नहीं है आराम से smooth मखन तरीके से handle कर देता है कोई भी application खोलो बंद करो game खेलो यहां पर यहां इस पर हम लोंने क्या किया था एक मेर पास CRIO के controller थ पर यह tablet 90FS unlock करके देता है और उसके बाद में अपना जेंशन इंपेक्ट हो गया highest setting में खेल के देखा COD हो गया वहां पर भी highest settings आपको मिल जाती है सबसे पहले जेंशन इंपेक्ट वगेरा जैसा game है वो अच्छी तरीके से इसके अंदर मखन buttery smooth चल जाता है दूसरी चीज से अभी नया ज़स्ट game launch हुआ है थोड़े से software updates के थूँ बीजेमा की थूँ भी oneplus के थूँ जब मस्त चिपकेगा न तो वहां पर optimization हमको और on top देखने मिलेगी पर इतना है वैसे तो gaming देखा है कि बहुत कम लोगी करते है पर of course 144hz की display पर 90FS खेलने का जो experience है वो काफी ज गेंपले वगरा मिलता है hyper rendering मिलती है बाकी एक चीज Elgato support इस पर मिलता है क्योंकि इस पर type C 3.2 आती है उसके बाद में जो RAM faster है storage यहां पर भी 3.1 मिलती है जो की मेरे ही साब से according में सही देखने मिलती है OnePlus का जो animation अभी जो improved हुआ है और UFS 3.1 का combination जब मिलाओ गये तो animation इतने smooth लगते है न भाई क्या ही बोलू अगर देखो यहां पर अभी आपको पूरा YouTube पूरा खुलावा दिख रहा है लेकिन अभी इस पर quick draw खोलना है तो नीचे के task work बस हलका सा hold करके रखो जो dock है ना पूर battery smooth बागी CPU throttle test करके देखा 70% का CPU throttle निकल कर आया बैटरी यहाँ पर 9510 image की है और box के अंदर 67 watt का charger है अगर आप इससे मतलब 100% charge करने जागे तो पूरा जो time चले जाएगा almost 81 minute के आसपास 80-81 minute और 30 minute के अंदर कुछ 64% charge हो जाता है और battery backup को लेकर इतना कहूंगा कि यह tablet आपका 1 से देड़ दिन तक का battery backup दे देगा अभी दूसरी सिनारी यहाँ पर यह है कि आप user कैसे उसके अबरे भी सीजर डिपेंड करेगी अब ज्यादा multimedia तो चलो ठीक है बड़ा कर जादा gaming consume करोगे तो of course battery आपका तो अलग होगा तो एक से देड़ दिन तका battery backup मेरे हिसाब से इस मस्त में आ जाता है और मेरे user experience के हिसाब से भी मुझे काफी अच्छा मिला इसके अंदर आप sim वगेरा ने डाल सकते हैं ना 4G ना 5G sim अगर suppose आपका OnePlus का phone है तो 5G data है तो वो आप शेर कर सकते हो वो एक इसके अंदर interesting feature आता है दूसरी चीज Wi-Fi 7 है latest वगेरा almost सब कुछ मिल है Bluetooth और NFC वगेरा भी यहां पर जैसे की keyboard भी अविलेबल वागी इसके अंदर 27 sensors आ जाते हैं और इसके अंदर face unlock आता है एक का न मेरे हिसाब से side fingerprint scanner वगेरा कुछ होता तो बेटर होता पर वो नहीं दिया हुए यहां पर चाहिए तो फिर password lock लगा लो या फिर face unlock लगा लगा मैं एक बात बोलूगा specs number चलो एक बात ठीक है बट मैं इसको पहले सोच रहा था कि इसकंदर AMOLED होता तो मस्त होता जब तक मैं शूट नहीं कर था मुझे याद भी नहीं था कि यह IPS display के साथ में आता है और content watch करना इस पर तो भाई अलगी तरह के का जन्दना थे क्योंकि इ उपर और नीचे वगर full screen पे content देखते हो तो black bar वगरा देखने मिलेंगे of course बागी यहाँ पर इतना है कि इस पर जो refresh rate है वो आपकी 30, 48, 50, 60, 90, 120 और 144 Hz पे बीच में switch करती रहेगी बागी YouTube पर आप 4K का HDR content देख सकते हो और display में आपको कुछ additional settings मिलती है जैसे कि image sharpner, video color boost व speaker है न 6 आती है, total 6 speaker का support है और उसकी वज़ासे जो immersive sound आता है और इसके अंदर आपको कुछ अलग तरीके के feature जैसे कि आपको hollow audio मिलता है और overreality audio मिलता है जिसकी वज़ासे आपको जो sound का experience है कभी मतलब dome type का देखने मिलेगा, कभी-कभी आपने orientation सीधा रग दिया तो बहुत अच्छे है, trust me, बहुत अच्छे है, और जब आप content के साथ match करते हो, जैसे कि Netflix पर मैं content देख रहा था, जो अपना boys season 4 आया वता, वो देखा मैंने इसके बहुत मज़े आ गए, बाकि इसमें मैंने type-c के earphones भी लगाए और audio और भी जादा प्यारी आ रही है, जितने बहुत अच्छी तरीके से implement कर रखी है, टाइपिंग करने पे, volume plus minus करने पे, सब जगा पे, और animation का दो बता चुका हूँ, 144Hz प्लस, oneplus का software experience का, जो animation combo है, बहुत super निकाल के देता है, अभी देखो, software के न, मैं आपको इसे glimpse दिखाऊंगा, detail में घुसेंगे तो ये video अच्छ करना, वो easily हो जाएगा, दूसरा आपको cellular data sharing मिलती है, जैसे मिन आपको पहले बता दिया, oneplus का phone होगा, tap करके मस्ता में use कर सकते हो, एक मिलता है, remote file access, जिसकी वैसे आपका oneplus बैड का या फिर आपका oneplus के phone का data है, आप easily एक दूसरे के अंदर देख सकते हो, बाकी इसके application को आप single time use कर सकते हो, और दो application को आप full screen करके use कर सकते हो, अब बाकी AI को लेकर कुछ interesting चीज़े और यहाँ पर implement हुई है, AI eraser 2.0 मिलता है, जो पहले से अभी और ज्यादा बैटर तरीके से काम कर रहा है, फिर आपको smart cutout 2.0 मिलता है, of course, वहाँ से आप चाहे तो किसी person को select क करके अब उसका जिफ बगएरा बना सकते हो, जो भी आपको पसंदा है, वो कर सकते हो, फिर मतलब sticker बना सकते हो, AI toolbox मिलते हैं, और साथ में आपको recording summaries मिलती है, लेकिन वह अभी के लिए आई नहीं है, और साथ में AI speak हो गया, और साथ में AI write हो गया, यह आपको September के मन्त में देखने मिलेंगे, और अगला है यहाँ पर scan document, जिसकी वज़से आपकी वो तो करी सकते हो, साथ में जो अगर को इसी चीज है, जहाँ पर private होनी चीज है, तो उसको भी ब्लैक आउट कर देगा, टैबलेट के अंदर है ना, कैमरा वगरा को लेकर इतना जादा बात होता नह इसके अंदर जो center stage हुआ करता ना, जैसे आप इदर जा रहे हो तो आपको center करने का कुशिश करता है, वो अभी इसके अंदर मुझे दिखा नहीं है, और camera इसके लिए आप छोटे मोटे document वगरा scan करना हो गया, college student हो, office work हो, तो वहाँ पर ही चीजे काम आ सकती है, हलाकि tablet यहाँ पर आपको तभी काम आएगा, जब आप meeting वगरा करते हो, तब जाधा काम आएगा, और देखो, oneplus ecosystem का यहाँ पर यहाँ पूरा काम चल रहा है, oneplus थी तरस से मेरे को ऐसा लगता है, कि जिसकी वैसे यहाँ पर आपको, suppose आपने tablet के अंदर किसी जगप यहाँ, copy किया, oneplus पर फोन पर रहोगे, तो वहाँ पर डिरेकली paste कर सकते हो, मतलब अपने यहाँ से tablet के अंदर copy करी, अपने फोन पर जाओ, paste करो, paste हो जाएगा, तो मुझे इस tab के कुछ ऐसे points जो बहुत जादा अच्छे लगे, stylus काफी अच्छा काम कर रहा है, और keyboard भी जो यहाँ पर oneplus ने दिमाग लगा के मस तो काम किया है, ना कि इसको Bluetooth के थुरू भी connect कर सकते है, तो यह feature तो मेरे को असा लगता है कि हर एक brand को भी कर देना चाहिए, इतना smart यहाँ पर इन्हों ने खेला है, तो यह feature अपना जो pencil आती है, oneplus की style और two point हो, वो बहुत अच्छी तरीके से work करते और जो लोग official use है, students है, उनके काम का बहुत है, बड़ अगर आप अभी भी सोच रहे हो कि आपका यह जो tablet system है, यह किसी मतलब ऐसे laptop को switch कर सकता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, आप इसके अंदर coding वगरा नहीं कर सकते हैं, कुछ ऐसे normal editing वगरा कर सकते हो, कुछ ऐसे application जो support कर जाती है, बड़ फुल फ्लेज, जो .exe files होती है, वो इसके अंदर आप रन नहीं कर सकते हैं, तो यहां पर एक laptop का अलग काम है, और एक tablets का literally अलग काम है, तो आपको अपना use pattern समझना है, तो उस हिसाब से आप यूस कर सकते हो, और मुझे जितना अभी मैंने इसको tablet को use किया है, मुझे most of points में plus ही लगा है, कुछ जो points उपर नीचे थे, वो मैंने पूरे वीडियो के अंदर share कर दिये, और जब मैंने पिछला OnePlus Pad 1 यूस किया था, पहला जब launch हुआ था, तब मैंने इनकी pencil वगरा नहीं लीती, लेकिन आज, जब मैं इसको second time use, OnePlus Pad 2 यूस कर और बाकी अगर आपको बाय वगरा करने का कुछ होगा, सारे link वगरे description में डाल दूगा, तो वहां से जाके check कर सकते हो, तो यह थे मेरे पूरे वीडियो में thoughts, positive, negative, जो भी थे, मैंने सारे share कर दे आपके साथ, हुपसो आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आपके interest के हि वीडियो यहाँ पर आपको दीख रहे होगी, क्लिक करके check out कर सकते हो, और नहीं चेया आपको subscribe कर देना, next time आपको इसी तगडिक डिटील वीडियो के साथ में बिलूगा, ठीक है? चलो, take care, bye!